Chandrayaan-3 mission की सफलता के बाद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो एक और मिशन में जुट गया है। अब इसरो सूर्य पर जाने की तैयारी कर रहा है और बताया जा रहा है कि इसको 2 सितंबर को अपना सन मिशन लॉन्च करने जा रहा है। ये सूर्य की स्टडी के लिए पहला भारतीय मिशन होगा। इसरो को उम्मीद है कि आदित्य एल वन मिशन से सूर्य के तापमान, पराबैंगनी किरणों की धरती, खासकर ओजोन पर परत पड़ने वाले प्रभावों और अंतरिक्ष में मौसम की गतिशीलता का अध्ययन किया जा सकेगा। इसे इसरो के बेंगलुरु स्थित मुख्यालय से लॉन्च किया जाएगा। अंतरिक्ष में आदित्य एल वन जिस स्थान पर जाएगा वो स्थान पृथ्वी से 15 लाख किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। आपको बता दें कि पृथ्वी से सूर्य की दूरी 150 मिलियन लाख किलोमीटर है। आदित्य एल वन मिशन, जिसका उद्देश्य एल वन की चारों ओर की कक्षा से सूर्य का अध्ययन करना है, विभिन्न तरंग बैंडों में प्रकाशमंडल, क्रोमोस्फीयर और सूर्य की सबसे बाहरी परतों का निरीक्षण करने के लिए 7 पेलोड ले जाएगा। इसरो के मुताबिक आदित्य एल वन राष्ट्रीय संस्थानों की भागीदारी वाला पूरी तरह से स्वदेशी प्रयास है। बेंगलुरु स्थित इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स ने विजिबल एमिशन लाइन कोरोग्राफर पेलोड के विकास में अहम रोल निभाया है, जबकि मिशन के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप को पुणे स्थित inter university centre for astronomy and astrophysics ने तैयार किया है। Aditya L one UV payload का प्रयोग करके कोरोना और सौर क्रोमोस्फेयर पर और एक्स रे पेलोड का इस्तेमाल करके फ्लेयर्स और ऑब्जर्वेशन कर सकता है। पार्टिकुलेट डिटेक्टर और मैग्नेटोमीटर पेलोड चार्ज्ड पार्टिकल और एल वन के चारों ओर हेलो ऑर्बिट तक पहुंचने वाले चुंबकीय क्षेत्र के बारे में जानकारी प्रदान कर सकता है। You are Rao satellite centre ने बताया है कि सैटेलाइट 2 हफ्ते पहले आंध्र प्रदेश के श्री हरिकोटा के इसरो के स्पेसपोर्ट पर पहुंचेगा। इसरो के मुताबिक इसे 2 सितंबर को लॉन्च किया जाने की संभावना है। अंतरिक्ष यान की सूर्य पृथ्वी प्रणाली के एल वन के चारों ओर एक प्रभावमंडल कक्षा में स्थापित करने की योजना है। इसरो ने कहा है कि एल वन बिंदु के आसपास हेलो कक्षा में रखे गए सैटेलाइट को सूर्य को बिना किसी ग्रहण के लगातार देखने का बड़ा फायदा होता है। इससे रियल टाइम में सौर गतिविधियों और अंतरिक्ष मौसम पर इसके प्रभाव को देखने का अधिक लाभ मिलेगा। विशेष सुविधाजनक बिंदु एल वन का इस्तेमाल करते हुए 4 पेलोड सीधे सूर्य की गतिविधियों पर नजर रखेंगे और बाकी 3 पेलोड एल वन पर किरणों और क्षेत्रों का इन सीटो अध्ययन करेंगे।
इसरो के आदित्य एल वन पेलोड के सूट से coronal heating, coronal mass ejection, pre flare और फ्लेयर गतिविधियों और उनकी विशेषताओं, अंतरिक्ष मौसम की गतिशीलता, कण और क्षेत्र के प्रयास आदि की समस्या को समझने के लिए सबसे महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की उम्मीद है। आपको बता दें कि इस मिशन के ज़रिए इसरो सूर्य की परतों की गतिशीलता का अध्ययन होगा। इसके अलावा क्रोमोस्फेरिक और कोरोनल हीटिंग का अध्ययन होगा। इस मिशन में सौर कोरोना और उससे तापमान तंत्र की भौतिकी का अध्ययन किया जा सकेगा।